1960 के दशक में पुर्टगाल की राजधानी लिस्बन के काफी घरों में एक भारती की तस्वीर लगी रहती जिसके उपर लिखा होता जो इस शक्स को पकड़ कर लाएगा जिन्दा या मुर्दा उसे दस हजार डॉलर यानि इंफलेशन को जोड़े तो आज को हिसाब से लगभ से आजादी में नायक भूमे का निभाई थी हालाकि उनकी जाबाजी का किस्सा सिर्फ यहीं तक खत्म नहीं हो जाता उन्होंने नाथूला दर्रे की रक्षा के लिए चीन को मूतोर जवाब दिया था और 1971 में पाकिस्तानी पॉज के सरेंडर की जो मशूर पोटो है उसमें भी जनरल नियाजी के पीछे वही खड़े दिखते हैं क्या है लिफ्टनिन जनरल सगत सिंग की कहानी चलिए जानते हैं नमस्ते मेरा नाम है सोनल और आप देख रहे हैं एतिहासिक किस्सो कहानियों सुड़ा हमारा रोजाना का कारिक्रम तारीख सगत सिंग का जन 1918 में हुआ था राजिस्थान के शहर चूरू में 1938 में उन्होंने बीकानेर रियासत की पौच की नौकरी की कुछ समय इरान में रहे और 1941 में सिंध में अपनी सेवाय दी 1945 में उन्हें ब्रिगेड मेजर बनाया गया आजादी के बाद जब बीकानेर का भारत में विले हुआ सगत सिंग भारतिये पौज से रोड गए और 1960 तक वो पचासवी पैराशूर्ट ब्रिगेड की कमांडर बने तब ये ब्रिगेड भारतिये सेना की इकलोती पैराशूर् कमांडर बनने का किस्ता भी बड़ा दल्चस्प है दरसल पैराशूर्ट ब्रिगेड का कमांडर सर्फ उसी को बनाया जाता जो खुद भी एक पैराटूपर हो लेकिन सगत शुरू से राइफिल रेजिमेंट का हिस्सा रहे थे यानि उन्हें पैराटूपिंग की ट्रेनिं पैराटूपर्स वाली मरून बेरिट हासिल करने के एक साल के अंदर ही नवंबर 1961 में उन्हें दिल्ली बुलाया गया और एक महतकून मिशिन की जिम्मेदारी सोपी गई गणतंत्र की स्थापना के बाद भारतिय फौज का सबसे बड़ा मिशिन ऑपरेशन विजय जिसका उ पैदल टुकडी मढगाम में एंटर होती और दोनों तरफ से सीना का कबज़ा हो जाता 18 देसंबर के रोज पारशूट से लांड करने वाले सबसे पहले सैनेकों में सगत सिंग भी एक थे उननेस तारीक की सुबह जब उनकी टुकडी शेहर की तरफ बढ़ी गुवा की पर्दगाली सरकार ने पुल वगरा सब तोड डाले थे सगत सिंग और उनके साथियों ने तेर करन दी बार की जब वो मंजम की किनारे पहुँचे तब तक रात हो चुकी थी इसलिए उन्होंने अपने साथियों से सुबह होने का इंतजार करने को कहा क्योंकि आबादी वाले इलाके में रात को हमले से आम लोगों के मारे जाने का खत्रा था इसके बाद सुबर जब सगत अपने साथियों के साथ शहर में हुजे, गोवा की जनता ने मुक्तिदाता के रूप में उनका स्वागत किया और गोवा के मुक्तिदाता इसी नाम से उनकी ख्याती पुर्तगाल तक भी पहुँची BBC से बादचीत में इस किसे का जिकर करते हुए जनरल वी के सिंग बताते हैं कि 1962 में एक रोज कुछ अमेरिकी टूरिस्ट सगत सिंग से मिले उनमें से एक ने सगत सिंग से पूछा, क्या ब्रिगेडिय सगत सिंग है? जवाब में हाँ मिला साथी सगत ने पूछा, लेकिन आप ये क्यों पूछ रहे हैं? तब एक टूरिस्स ने जवाब देते हुए कहा हम अभी अभी पुर्टगाल से आ रहे हैं बहां जगा जगा पर आपके पोस्टर लगे हुए हैं आपके चेहरे के नीचे लिखा है कि जो आपको पकड़ कर लाएगा उसे हम 10,000 डॉलर का इनाम देंगे इस पर हस्ते हुए जनरल सगत ने कहा ठीक है आप कहें तो मैं आपके साथ चलू परेटक ने हस्ते हुए कहा नहीं अभी हम पुर्दगाल वापस नहीं जा रहे हैं इस किस्से के बरक्स कुवा के आजादी की पूरी कहानी हम पहले तारीक में बता चुके हैं जिसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक का इस्तिमाल कर सकते हैं बहराल कहानी पर आगे बढ़ते हुए चलते हैं साल 1964 पर और साल सगत सिंग ने पैरा ब्रगेट की कमांड छोड़ दी और उन्हें सत्रवी माउंटिन डिविजन की कमांड दी दी गई मेजर जनरल के रूप में उन्होंने डिविजन की कमांड सभाली और पूर्वोत्तर की सीमा की देखरेक करने लगे इसी दोरान उन्होंने वायुसेना में दिल्चस्पी दिखाने शुरू की और युद में वायुसेना के इस्तमाल के गुर्जी की और 1964 में मिजरों में हुए विद्रो को खत्म करने के लिए हलिकॉप्टर के समाल किया अपनी सूजबूज की चलते उन्हें परम विशिश सीवा पदक से सम्मानित किया गया 1965 में जब पश्चिमी मोचे पर पाकिस्तान से युद्ध हो रहा था तब भी सगत सिंग पूर्ब का मूचा संभाले हुए थे 1965 में उनका पाला पाकिस्तानी सेनिकों की बजाए चीनी की सेनिकों से पड़ा 1965 की लडाई का फायदा उठाकर चीन ने सीमा पर नाथूला और जेलेपला दर्रे के पास 5000 सेनिक तेनाद कर दिये ये बड़ा खत्रा था क्योंकि नाथूला पर चीन का कबजा हो जाता तो सिक्किम में गैंग टॉक तक वो घुजाते करीब दो साल तक चीनी फॉज ने नाथूला दर्रे पर अपने सेनिक तैनाद रखे इस दोरान जो भी भारतिय सेनिक सीमा पर बार लगाने की कोशिश करते चीनी सेनिक उन पर हमला कर देते जिसके चलते आए दिन हाता पाई और जड़क होती रहती 11 सितंबर 1967 की रोज एक ऐसा मौका भी आया जिब चीनी सेनिकों ने भारतिय सेनिकों पर गोली चला दी वे अपने पौजियों को वापस गोली बारी का देश दिया बकायदत चीनी सेनिकों के बंकरों पर बंबारी की गई इस घटना के कुछ रोज बार चीनी सेनिकों ने एक बार फिर से हमले की कोशिश की इस बार उन्हें मूतोड जवाब मिला और उनके 400 से जादा सेनिक मारे गई इस घटना के बाद चीन ने कभी नाथूला पर घुसपैट की कोशिश नहीं की सगत सिंग की जिंदगी में इसके बाद अगला बड़ा पल आया 1970 में इस साल वो लिफटनेंट जूनरल के पत पर पहुंचे और उन्हें तेज़बुर असाम भेजा गया यही से उन्हों पुल की मरमत में काफी समय लग सकता था इसलें लिफ्टनेंट जनरल सगत सिंग ने मेजर जनरल बी एफ गौंसालविस के साथ मिलकर एक दूसरा रास्ता निकाला उन्होंने सेनेकों को हवाई जहाद से उतारने का फैसला किया, बकायदा मुक्ती वाहिनी के लड़ाकों को नदी पार कराने के लिए भी इसी तरीके का इस्तमाल किया गया इस दोरान 9 हेलिकॉप्टर ने 60 उड़ाने भर कर 584 सेनेकों को मेगना नदी के पार उतारा यह कदम जनरल सगत ने बिना उच अधिकारियों की अनुमति के उठाया था और उनके इस कदम से जनरल जग्जीद अरूरा इतना नाराज हुए कि उन्होंने सगत सिंग को फोन पर चेताबनी देते हुए वापस आने की हिदायत दे डाली लेकिन जनरल सगत तस से मस नहीं हुए और उन्होंने जनरल अरूरा को जवाद दिया ओवर माइड़ बोडी यानि लोटेंगे तो मेरी लाश के उपर से जाना पड़ेगा जनरल सगत सिंग का ये फैसला एकदम सही साबित हुआ क्योंकि इस वैसले से कुछ ही दिनों में आसाने से चांजपुर और दोड़कंदी के इलाकों पर कबजा कर लिया गया और कुछ ही रोज में सीना ढाका तक महँच गई जैसा पहले बताया गया जिस रोज जनरल नियाजी आत्म समर्पन के दस्तावेश पर दस्तकत कर रहे थे तब सगत सिंग भीवा मौजूद थे देश को दी गई अपने विशिश सेवाओं के लिए सगत सिंग को साल 1976 में देश का तीसरा सरवोच नागरिक सम्मान पद्न भूशिन से सम्मानत किया गया इसी साल वो फॉज से रिटायर हुए करेब 25 साल बाद 2001 में दिल्ली के सेनेक अस्पताल में 82 साल के उमर में उनका नधन हो गया तो आज के लिए इतना ही अब हम आपसे विदा लेते हैं तारीख का ये एपिसोड लिखा था मेरे साथी कमल ने आपको कैसा लगा ये बताने के लिए कॉमेंट बॉक्स खुला है अपनी राय जरूर दीजेगा शुक्रिया